हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्तमन वशेष्ट और एक बड़ फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पैटकेर में फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और जो सबसे जादा इंपर्टेंट बाद है वो बैल आइकन बहुत से लोग सब्सक्राइब कर देते है लेकिन बैल आइकन नहीं दबाते बैल आइकन दबाने से क्या होगा कि फ्यूचर में कोई भी वीडियो में अप्लोड करूँगा तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन तो रनत आ जाएगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो प्लीज बैल आइकन को जरूर दबान जैसा कि आप सब को पता है कि मैं हर संडे एक नई वीडियो अप्लोड करता हूँ लेकिन जो लास्ट संडे है उसका मेरे को टाइम नहीं मिल पाया तो टाइम की कमी की वज़े से मैं लास्ट संडे को वीडियो नहीं डाल पाया तो आज संडे है आज दुबारा तो आज हम तो वीडियो के लिए शूट कर रहे हैं. लेकिन वही है टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो फेडिया आज मैं इस टापिक पर वीडियो बना रहा हूं. तो टापिक उनका डाउट ये था, कि क्या हम अपने जर्मन शेफर्ड को घर पर अकेला चोड़ सकते हैं, उनके पास जर्मन शेफर तो भी उन्होंने एक कोशन पूछा हूँ लेकिन सारी डॉक ब्रीड के लिए मैं बता रहा हूँ कोई स्पेसिफिकली एक ब्रीड के लिए नहीं कि क्या हम अपने डॉक को घर पर छोड़ सकते हैं मैक्सिमम किटने टाइम के लिए हम अपने डॉक को हूंपर अलोन चोड़ सकते हैं तो यही आज की वीडियो का उमआरा कॉटिक है सबसे पहले जो आपके मंद में पूशन आता है कि क्या हम अपने डॉक को घर पर अकेला चोड़ सकते हैं या नहीं तो अंसर है हाँ, बिल्कुल आप उसे अकेला घर पर छोड़ सकते हैं, लेकिन पहले आपको उसके लिए उसको train करना पड़ेगा, धीरे धीरे उसको used to उसके होना पड़ेगा, उसके बाद ही आप ये steps ले सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, अगर आप कहीं पर म punishment नहीं दो सकних सान पा enneut, उसकी मन में ये करता हुले मिरे क्या है कि मीरे सभय जाएको इस स्यख लेगा, इस स़ा इसमें के सभ़ों बाद नहीं है, ये बिलकुल तो आपको करना क्या है जैसे आपको अपने जो डॉक को जैसे वो किसी रूम में आप उसको रखते हैं या फिर होम में रखते हैं तो आपको क्या करना है उसको जैसे सबसे पहले पांच मिनिट के लिए आप उसको रूम में उसको रखते हैं और जो भी इसकी प्लेस है वहाँ तो आप उसको थोड़ा डर लगेगा, ठोड़ो से अजीब सा फील होगा, वो पो इसको फिर भी नहीं कोलना है, कि अगर अगर में आपको इसको नहीं खोलना, आपको दीरे दीरे पर आदर ठालना है, तो जो भी करेगा वो 5-6 मिन उसके बाद रूम से बाहर निकालना है तो इसके आपको ठोड़े-थोड़े लॉंगर टाइम प्रैक्टिस करना है पहले 5-10 मिनट के लिए फिर शाम को जैसे सुभा करा 5-10 मिनट के लिए शाम को करा आदे गंटे के लिए फिर उसके बाद जैसे अगले दिन करा मतलब जो थोड़े थोड़े दिन इसको पता चल जाएगा घर पर अकेला रह सकता है लेकिन अब आती है दूसरी बात उसको खाने की बात उसको भूख भी लगेगी आप जादर डूरेशन के लिए छोड़ते हैं तो उसको पौटी भी आएगी अगर आप उसक ऐसी जम को देखनी है इसका क्या सोल्यूशन है और अकेला रहेगा घर पे तो इमोशनली ओ थोड़ा मतलब भीख हो जाएगा मतलब तो थोड़े जैसे आपके साथ पूरा दिन रोज-डोज पेंड करता था और अब आप जाने लग गए उसको गर पर अकेला छोड़के तो तो आप दो डॉग लेए पेर लेए और दो आप मेल फीमेल लेए फिर मेलमे जो भी ले तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा दो आप पवी ले किसी सेम ब्रेड के लेयं या फिर अलग-अलग ब्लीड के भी ले सकते हैं आप उनको अगर घर पर फीचर में अकेला चोड़कर जा रहे हैं तो उनको इतनी जादा प्रोब्लम ना हो, वो दोनों साथ में रह सकें और प्ले कर सकें और उनका थोड़ा जादा उनको परिशानी ना हो इस में चीज जो है यहाँ पर पौटी इंसिदेंट्स की बात आती है, अगर आप अपने डॉक को घर पर अकेला चोड़ना चाहते हैं तो उसका टाइम डिपेंड करता है उसके पौटी इंसिदेंट्स पर कि कितनी टाइम बाद वो अपने पौटी करें कितने टाइम तक वो बाद ले जा सकते हैं और अब बात करें अडल डॉक के मानलीजिए 12 तो 14 इंस से अब आपको डॉग है अगर प्रॉपर उसकी हेल्थ कंडिशन अच्छी हैं फिट है वो फिजिकली हेल्दी है तो लगवब कर सकता है तो मतलब लगवबागा 5-6 आज तक अगर आपका हेल्दी डॉग है अडल डॉग है तो आप उसको घर पर छोड़ सकते हैं मतलब जैसे आप जा रहे हैं सुबह अगर आपने पॉटी करा दिया और 5-6 गंटे बाद आ रहे हैं तो उसको फोल कर सकता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फ्रेंड्स जो ये टाइम है टाइम आपको जो डिसाइड करना है वो इसी चीज को ध्यान में रखते हो डिसाइड करना है कि कब-कब उसको पॉ अगर आप जा रहे हैं सुबह उसको खाना किला कर जा सकते हैं और 5-6 गंटे बाद आ रहे हैं तो दुबारा उसको खाना खिला सकते हैं लेकिन बीच के टाइम पीड में वो करेगा क्या तो आपको एक खास चीज का ध्यान रखना है आपको उसके लिए आप टॉइस आप आप शुड़ा को इसके साथ थोड़ी मेहनत करनी पड़ते हैं उसके बाद ही जी जो फूड़ा असनी से नहीं मिल게요 एक तो आप सुबह खिला गए प्लस तीन चार आपने टॉइस ले लिए उनमें भी उसको फूड जो है वो फिल कर दिया और यह नहीं है कि जो जगह खाने के वहीं पर रख चलेगे आपको जो है आपके होम में अलग अलग जिगे छुपा कर रख देने हैं आप सब को पता ही ह पता है कि अपने टॉइस कर दिया नहीं होने चाहिए जिनको च्यू या स्वैलो कर जाए उसके आपको डॉब्लम हो सकती है तो फ्रेंड्स यह ही थी आज की हमारी वीडियो कि क्या हम अपने डॉप को अपने डॉप को अलोन छोड़ सकते हैं और कितने टाइम के लिए आदर डालनी है यह देखना है कि वह कुछ भी समान को खराब नहीं कर रहा है मतलब जैसे आप उसको बंद करके जाने है तो ऐसे नहीं होना चीछ तो तभी आप उसको पहले ही ट्राई करेंगर पांच ज़स्मिंट में उसने कुछ नहीं करा कुछ तो पोड़ अंदर मतलब को नहीं फैला है तो टाइम दूरेशन बढ़ें और बढ़ें दीरे मतलब वह बिल्कुल अगर शांत रहने लग जाए अंदर तो ही आप उसे ज्यादा टाइम कर चोड़ें वरना उसी डूरेशन में प्रैक्टिस कराते रहें दूसरी इसके पॉर्टी इंसिडेंट्स का आ अधर आपको लगता है कि मेरी वीडियो से आपकी थोड़ी मदद ही थोड़ी भी यूसे का है आपके लिए तो प्लीश हमारी वीडियो को लाइक करें चेर करें और lık को सब्सक्राइब करें प्रेंड्स हर संदे में वीडियो डालता हूं तो आप हमारे चैनल पर लगातार दून रहे हैं